सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर छह, जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के भूगोल विषय से। और आज इसमें हम जानेंगे महासागरों के बारे में। महासागर नाम से समझ में आता है, यानी बहुत बड़ा पानी का जलाशय, जिसको हम महासागर कहते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपने पिछली worksheet में महाद्वीपों के बारे में जाना था जाना था ना कि पृथ्वी के बड़े भूभाग को जिसकी सीमाएं स्पष्ट पहचानी जा सकें महाद्वीप कहते हैं, यानी कि पृथ्वी का बहुत बड़ा भूभाग जिसकी सीमाएं भी होती हैं उसको हम महाद्वीप कहते हैं। आज हम महासागरों के बारे में जानेंगे जो इन महाद्वीपों को चारों ओर से घेरे रखते हैं, यानी जो महासागर होते हैं वो महाद्वीपों के चारों ओर उनको घेरे रहते हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का सत्तानवे प्रतिशत से अधिक भाग महासागरों में ही पाया जाता है, यानी पृथ्वी पर जो सत्तानवे प्रतिशत जल है उसका ज्यादा से ज्यादा भाग जो है, जो वैसे तो जितना भी है उसका सत्तानवे प्रतिशत से ज्यादा भाग महासागरों में ही मिलता है। महाद्वीपों की तरह महासागरों की सीमाएं स्पष्ट नहीं होती। देखिए महाद्वीपों की तो सीमाएं होती हैं, वो हमें दिखाई भी देती हैं, लेकिन महासागरों की कोई सीमा नहीं होती, महाद्वीपों की होती है। बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमशः पांच प्रमुख महासागर हैं। कितने हैं? पांच। सबसे बड़ा प्रशांत महासागर, तो सबसे बड़ा कौन सा है? प्रशांत महासागर। उसके बाद अटलांटिक महासागर, उसके बाद हिंद महासागर जिसका नाम हमारे देश के नाम पर पड़ा है, और फिर दक्षिणी महासागर, और उसके बाद आर्कटिक महासागर। इस तरीके से हमें इसको याद भी करना है। तो चलिए अब हम इसको क्या करते हैं, गतिविधि नंबर एक, नीचे दिए गए चित्र में इन महासागरों की स्थिति पहचानिए। नीचे एक चित्र दे रखा है जिसमें इन महासागरों की स्थिति बता रखी है, तो देखें एक बार उस चित्र को। तो ये है वो चित्र जिसमें आप इस नीले नीले भाग को देख रहे हैं ना, ये सारा पानी है और यही महासागर है, जिसमें सबसे बड़ा जो है उसका नाम है प्रशांत महासागर। मैंने बोला था सबसे बड़ा, यह है प्रशांत महासागर। उसके बाद बारी आती है अटलांटिक महासागर की, ये रहा अटलांटिक महासागर। फिर इसके बाद बारी आती है हिंद महासागर जो कि हमारे भारत देश के बिल्कुल दक्षिणी भाग में। इसके बाद दक्षिणी महासागर जो कि अंटार्कटिका के पास है, और फिर इसके बाद है आर्कटिक महासागर। तो इसका नंबर हम तीन रखते हैं, इसका चार और इसका पांच, आर्कटिक महासागर। तो इस तरह से दुनिया में पांच महासागर हैं। कितने महासागर? पांच महासागर, याद रखना। तो चलो अब हम चलते हैं अपने आसान से प्रश्नोत्तर पर।
पहला आसान प्रश्न, रिक्त स्थान भरिए। पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? अभी अभी हमने काउंट करे हैं, कितने हैं बताओ? पाँच महासागर। ठीक है, और सबसे बड़ा महासागर है कौन सा बताओ जल्दी से? उसका नाम है, मैं लिख रहा हूं इतने पहले ही लिख लो, प्रशांत महासागर। उसका नाम है प्रशांत महासागर। ठीक है, अब दूसरा प्रश्न, किस महासागर का नाम हमारे देश के नाम पर रखा गया? अभी अभी मैंने आपको बताया हमारे देश के नाम पर किस महासागर का नाम रखा गया है? हिंद महासागर, क्योंकि हमारे देश का नाम हिंदुस्तान भी तो है, इसलिए उसका नाम हिंद महासागर रखा गया है। तो इसका नाम है हिंद महासागर। तो ये तो थी आज की वर्कशीट, बहुत आसान सी वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है ना, तो इस चैनल को बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए और जल्दी से जल्दी से 50 के यानी 50,000 तक पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, बाहर निकलते समय मास्क अभी भी लगाना है, क्योंकि कोरोना अभी भी फैल रहा है और अपनी बारी आने पर इसका टीकाकरण ज़रूर करवाना है, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। आखिर स्कूल भी तो जाना है। तो इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।